गुड मॉनिंग इस्टुडेंट्स लाश्ट वीडियो में हम लोगों ने देखा कि हमारा सुपर पूजिशन प्रिंसिपल क्या होता है और ग्रिविटेशनल फोर्स और इलेक्रोस्टेटिक फोर्स में डिफरेंस क्या होता है आई आज हम कुछ नुमेरिकल्स देखते है एक बहुत अच्छा नुमेरिकल दिया गया है एक पॉलिथिन पीस रव्ड विट वूल इस फांड तो हैव अ निगेटिव चार्ज ओफ 3 इंटू 10 ती पावर माइनस का 7 कूलाम जब पॉलिथिन को वूल के साथ रब करा गया है तो इस पर एक निगेटिव चार्ज इतना आजाता है हमसे पूँच क्या रहा है एस्टिमेट दन नंबर चार्ज आ गया है मतलब यह क्यों की वैलू दे दी गई मुझे एस्टिमेट दन नंबर ओफ इलक्ट्रोंस ट्रांसफर्ड फ्रॉम विच टू विच नंबर ओफ इलक्ट्रोंस मेंस हमसे स्मॉल एन पूँच रहा है और फ्रॉम विच टू विच ये भी पूँच रहा है कि किस से किस में होंगे polythin से wool में कि wool से polythin में और फिर हमसे एक और ये बहुत important topic इसी में पूछ रहा है कि is there a transfer of mass from wool to polythin कि क्या mass का भी transfer होगा तो आएए देखते हैं कि कितने electrons होंगे और क्या transfer होगा देखें सबसे पहले हम लोगों ने formula लगा दिया Q is equals to any charge मुझे दे दिया गया था 3 into 10 to the power minus का 7 N मुझे find out करना है E minimum charge जानते है 1.6 into 10 to the power minus का 19 N की value निकाल ली है multiply वाल अटम नीचे गया divide कर लिया value आगए हमारी निकल कर 1.875 into 10 to the power 12 मतलब इतने electron transfer होंगे लेकिन कहां से कहां तक transfer होंगे तो हम ये देखते हैं polythene becomes negatively charged wool becomes positively charged तो अब हम जानते हैं कि electrons हमेशा क्या होंगे बिटा negative से transfer होंगे मतलब कि electrons हमेशा wool से polythene में जाएंगे क्यों हमारा wool जो है wool हमारा negatively charged हो गया है और जो polythene है वो negatively charged हो गई है इसलिए electron हमारे transfer होंगे wool से polythene में अब दूसरा question देख लेते हैं कि क्या कोई mass का भी transfer होगा तो आप लोगी समझ लीजे जब भी कभी electrons transferred हो रहे हैं तो अगर electron transformation में n की value एक से ज़ादा है तो definitely mass का भी transformation होगा तो कितना होगा आईए देखते हैं Yes, an electron has finite mass The mass is transferred from wool to polythene कितना तो delta m is equals 2 आ जाएगा small n number of electrons into mass of electron number of electrons अभी मैंने निकाले ये रख दिया mass of electron जानते 9.1 into 10 to the power minus का 31 kg multiply कर दिया ये answer आ गया मतलब इतना mass हमारा transfer होगा आईए एक और बहुत अच्छा question पढ़ते हैं दिया गया है the electrostatic force on a small sphere of charge 0.4 microcolum due to another small sphere of charge minus का 0.8 microcolum in air is 0.2 newton क्या दे रहा है कि charges सबसे पहले q1 ये दे दिया गया q2 ये दे दिया गया और force जो लग रहा है air में वो ये दे दिया गया तो पूंच किया रहा है find the distance between the two spheres मतलब हम से small r की value पूंच रहा है और फिर पूछ रहा find the force on the second sphere due to first कि first sphere पर जो force लगेगा second के थ्रू वो हमें निकालना है तो याद करिए हम लोगोंने कुलाम सलो में पढ़ा था कि first वाला चाहे second पर force लगा है और चाहे second वाला first पर लगा है दोनों पर लगने वाला force इसे हम होता है तो अगर हम पहले वाले से force की value निकाल लें तो second वाले का answer तो अपने हाप आग गया कोई problem नहीं है एक चीज़ आप लोग और देख लीजे यहाँ पर charges कुलाम में न देकर यहाँ पर देखे दिएगा है micro कुलाम तो यह micro यह सब क्या है तो आईए कुछ कुलाम की unit अगर कुलाम में न देकर अदर दी गई है तो उनको हम कैसे change करेंगे तो one picoculam लिखा हुआ मिलेगा हमें one pc चेंज कर देंगे multiply करके 10 to the power minus का 12 कुलाम से one nano कुलाम इस तरह से लिखा हुआ मिलेगा one nc क्या कर देंगे हम लोग से multiply कर देंगे one mili कुलाम means 10 to the power minus 3 से multiply कर देंगे आईए देखते है कुलाम's law हमने पढ़ा है f is a cost to one upon four pi epsilon not q1 q2 upon r square force की value थी 0.2 at it is रग दी one upon four pi epsilon not पूरी की value होती है 9 into 10 to the power 9 वो रग दी पहला charge 0.4 micro कुलाम था 0.4 into 10 to the power minus 6 जैसा मैंने बताया था दूसरा था 0.8 into 10 to the power minus का 6 कुछ लोग कहेंगे sir minus चोड दिया तो minus प्लस किवल क्या दिखाएगा कि दो charges अगर opposite हैं तो लगने वाला force attractive होगा दोनों से हम होते है तो reply pulse होगा बाकी और इसका कोई काम नहीं है यहां से r square तो r square उपर जाएगा 0.2 नीचे आएगा तो यहां से हम r square की सबसे पहले value निकाल लेते हैं तो यहां से हम लोगों ने r square की value निकाल ली solve करके यह आ गई square root ले लिया इसका तो value आ गई solve करके 12 into 10 to the power minus का 2 meter तो इतनी हमारी center की बीच की distance होगी और second part का इसका answer मैं बताई चुका हूँ तो एक question आईए और देखते हैं बहुत अच्छा question है और इस तरह का question बहुत important है बहुत ज़्यादा पूचा जाता है ध्यान से सुनिए क्या कह रहा है four point charges हैं मेरे पास QA, QB, QC, QD two microcolum, minus five microcolum two microcolum and minus five microcolum are located at the corners of A square ABCD ये देखे मैंने figure बना दिया ABCD एक square बना दिया ध्यान आपको ये रखना है जब भी कभी charge हम रखेंगे तो हमेसा anti-clockwise direction में रखेंगे इस start up कहीं से भी कर सकते रखना लेकिन charge हमेसा हम anti-clockwise direction में रखेंगे तो देखें मैंने रखा ABCD तो QA, QB, QC, QD इस तरह से charges रख दिये each of side 10 cm सबकी side हमारी 10 cm होगी करा what is the force on a charge one microcolum placed at the center of the sphere तो center मिलाने के लिए यहाँ से एक diagonal draw कर दिया एक यहाँ से diagonal draw कर दिया तो center O हमें मिल गया यहाँ पर एक charge रखा है Q0 is supposed to one microcolum पूछ रहा है कि यहाँ पर इन charges की वज़े से कितना force experience होगा इस one microcolum पर यह हमें निकालना है तो हम जानते हैं अभी अभी मैंने superposition principle पढ़ा कि इस charge पर यह भी force लगाएगा यह भी force लगाएगा यह भी यह भी और यह भी तो जो सबका sum होगा resultant होगा वही तो यहाँ पर इस पर force लगेगा तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि हमें distances की जुरत पढ़ेगी यह इस पर force लगाएगा तो यह distance यह इस पर force लगाएगा तो यह distance यह इस पर force लगाएगा तो यह distance सिंस स्कॉायर है तो O A O B O C O D सब बराबर होंगी तो मैं एक काम करता हूँ सबसे पहले O A O B O B O C सब D बराबर कर दी अब अगर मैं एक ये ट्रेंगल ले लूँ तो ये हमारा क्या होगा यहां से पाइथागोरस थेयरम हम लगा सकते हैं तो ये 10 था ये 10 था तो पूरा हमारा निकल आएगा तो हाइपोटेनेस निकालेंगे अंडर रूट 10 का स्कॉइर प्लस अंडर रूट 10 का स्कॉइर लेकिन हमें पूरी तो चाहिए नहीं हमें चाहिए क्या हाफ इतनी तो 1 अपाउन 2 मैं ने पहले लगा दिया तो ये हमारी R की वैल्यू जो निकल कर आजा तो हम लोगों ने 10 root 2 लिख दिया और upon वाला 2 ये लिखा हुआ है तो 2 से root 2 हमने cancel करा तो क्या हो जाएगा हमारा जरा ध्यान से देखिए सोरी 2 से root 2 ना cancel करें 2 से 10 कर देते हैं तो 2 5 जा 10 तो 5 root 2 आ गया हमारा तो cm में आया तो 10 की power minus 2 से multiply कर दिया तो ये मीटर में आ गया अब मैं निकालने जा रहा हूँ कि Q naught पर जो force लगेगा सबसे पहले QA की वज़े से इन दोनों के बीच लगने वाला force हम निकालने जा रहा है तो क्या करा हम लोगों ने formula हम लोग जानते हैं कि F O A O और A के बीच लगने वाला force 1 upon 4 5 epsilon not Q1 मतलब Q A हो जाएगा और दूसरा Q not हो जाएगा तो Q not Q A upon O A का whole square direction क्या हो जाएगी एक चीज़ आप लोग और ध्यान से देखिए questions all करने से पहले हम देख रहे हैं कि ये plus है और ये minus है तो हम जानते हैं कि charge plus वाले से दूर minus की और तो इस पर लगने वाली direction जो हो जाएगी वो हमारी इधर की और हो जाएगी मतलब हम लोग यहाँ पर कहेंगे कि D की वज़े से जो force लगेगा वो कुछ इधर की और होगा यहीं पर अगर हम इधर की और बात करें तो ये plus है ये minus है लगने वाला force इधर की और होगा प्लस से दूर minus की तरफ यहाँ पर देखिए ये plus है और ये plus है तो अब इन दोनों के बीच repulsive force लगेगा तो जब O और C के बीच जो force लगेगा तो C से opposite मतलब हम लोग कहेंगे कि ये जो लगने वाला इधर की और force होगा ये QC की बज़े से होगा और इन दोनों के बीच ये भी positive है तो लगने वाला force इस से दूर मतलब कि ये force जो होगा ये QA की बज़े से होगा आप लोगों को समझ में आ गया ये जो इधर की और force लगा था ये QD की तरफ होगा क्यों? क्योंकि माइनस की तरफ होता है और ये QB की तरफ होगा क्यों? क्योंकि force हमारा हम लोग जानते है negative की तरफ होता है तो हम लोगों ने देखा कि ये दोनों force एक दूसरे को balance करेंगे तो एक काम हम करते हैं कि सबसे पहले हम लोगों ने इसको solve करा फिर इसके बाद यहां पर हम लोगों ने देखा Q0 और QA दोनों की value रग दी फिर OA की value रग दी इसका square कर दिया solve करा यह आ गई value अब A की वज़े से आईए तो A पर लगने वाला force हम लोग जान रहा है कि किदर होगा along OC मैंने देखा दिखाया कि QA इधर की और लग रहा है तो OC की तरफ इधर की और लग रहा है यह आ गया देखे अब हम क्या करते हैं कि A की वज़े से निकाल लिया है अब मैं सबसे पहले C की वज़े से निकाल लेता हूँ क्यों क्योंकि एक दूसरे को balance करेंगे तो अब मैंने क्या करा कि force on Q0 due to charge QC अब हम इसके वज़े से निकालने जा रहा है तो देखे जर आब हम क्या करते हैं यहाँ पर कि अब मैंने जब यहाँ पर force निकाला तो फिर से वही formula 1 upon 4 pi epsilon 0 Q0 पर निकालना है QC की विज़े से और distance दोनों की OC का square फिर से इसकी value 9 into 10 की power 9 Q0 पर 1 microcolam charge था QC 2 microcolam था distance same है solve करा 3.6 आ गई लेकिन इसकी direction कहाँ पर है हमने आपको दिखाई थी इसकी direction है along OA तो values दोनों की देखिए 3.6 इसकी भी आई और 3.6 हमारे इसकी भी आई लेकिन दोनों की direction क्या है opposite है तो हम लोग यहाँ पर यह दिखा रहे हैं कि it is clear FO OA प्रस F O हम लोग यहाँ पर कहेंगे OA की वज़े से और OC की वज़े से जो लगने वाला net force है वो जीरो होगा क्यों? क्योंकि दोनों की direction opposite है मतलब इन दोनों की वज़े से और इन दोनों की बीच लगने वाला यह जो force है यह net force हमारा क्या हो गया? इन दोनों की बीच जो लगने वाला net force है यह 0 हो गया अब हमारे यह दोनों force बचे इन दोनों की वज़े से और एक इन दोनों की वज़े से लगने वाला force तो आईए देखते हैं अब हम लोग ने क्या करा force on Q0 due to charge QB 9 और किदर की ओर आजाएगी? अब माइनस वाले की तरफ होती है तो इसकी direction हो गई along OB अब हम क्या करते हैं? कि Q0 पर लगने वाला force QD की वज़े से तो फिर से वही काम 1 upon 4 pi epsilon 0 Q0 QD upon OD का इसक्वार माइनस वाले की तरफ direction मतलब along OD सारी values रखी है solve करने से value आगई 9 अब फिर से हम देख रहे हैं कि यहाँ पर direction है along OB और यहाँ पर direction है along OD तो इधर देखिए एक direction आ रही है along OB और एक direction आ रही along OD फिर से हम लोग देख रहे हैं कि values को दोनों क्या है? same है values हमारी फिर से लोगों ने देखा क्या? कि net charge क्या आ रहा है हमारा FOA की वज़े से OB की वज़े से OC की वज़े से और OD की वज़े से तो ध्यान दीजिए कि इन OA और OC की वज़े से लगने वाला force 0 हो चुका है और इन दोनों की वज़े से किसको आप लगाईए question बहुत अच्छा है solve करेंगे आपके doubts clear हो जाएंगे next video में हम कुछ और numericals देखेंगे तब तक के लिए thank you so much